हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब लोग। आज कार्तिक का annual sports day था, तो वो हम लोगों ने सोचा कि क्यों ना उसके लिए हम लोग spring rolls भेज दें। यहाँ पर मम्मी ने spring rolls बनाने के लिए जितनी भी वेजीज़ हैं वो कट कर ली हैं। वेजीज़ इंक्लूड करती हैं अनियन, कैप्सिकम एंड कैरेट। कढ़ाई को हम लोगों ने लो फ्लेम पर रखा हुआ था। जैसे ही हमारा तेल गर्म हो जाता है हम सारी वेजीज़ को हमारे तेल में डाल देते हैं। करछी लेते हैं और लो फ्लेम पर ही अपनी वेजीज़ को होले होले चलाते रहते हैं। हमारी सब्जियां यहाँ पर पक रही होती हैं लो फ्लेम पर, और हम लोग फिर अपना पनीर स्लाइसेस कट करने लग जाते हैं। ये पनीर मार्केट से मंगवाया हुआ नहीं है, घर के दूध का बना हुआ शुद्ध पनीर है। पनीर स्लाइसेस कट करने के बाद हम लोग इन पनीर को, इन पनीर स्लाइसेस को अपनी वेजीज में डाल देते हैं और मीडियम फ्लेम पर करछी से चलाते रहते हैं। बाकी के जो पीसेस थे उन्हें हम मैश करके इसमें डाल देते हैं और इसे मीडियम फ्लेम पर ही चलाते रहते हैं। अब आती है इनमें स्वाद डालने की। स्वाद के लिए हम इसमें डाल देते हैं नमक एज़ पर your test. उसके बाद बाकी के मसाले डाल देते हैं, जैसे आपका हल्दी हो गया, आपका लाल मिर्च हो गया, और ये सारे स्पाइसेस डालने के बाद इन्हें मीडियम फ्लेम पर चलाते रहते हैं। यहाँ पर स्प्रिंग रोल के लिए हम लोगों ने एक पतला बैटर रेडी किया हुआ है और दूसरी तरफ हम लोगों ने यहाँ पर एक मोटा बैटर रेडी किया हुआ है। जैसे बैटर आप डोसे के लिए यूज़ करते हो उस तरह का बैटर हम लोगों ने यहाँ लिया हुआ है। यहाँ पर अब आप सोच रहे होंगे कि ये कह तो रहे थे स्प्रिंग रोल, बना रहे हैं पराठा। जी हाँ, जब भी आप स्प्रिंग रोल बनाते हो या डोसा बनाते हो तो आपका जो नॉन स्टिक का जो कढ़ाई, ये पैन होता है उसमें सबसे पहले आपको जो है पराठा बनाना होता है, जिस, जिसकी, जिसकी वजह से आपका जो पैन होता है वो सेट हो जाता है आपके डोसे के लिए, spring rolls के लिए। यहाँ पे हम लोगों ने जो बेस तैयार किया था उसे हम अपने पैन में डाल देते हैं और देखिए कितना अच्छा शेप, एकदम गोल शेप इसका बना हुआ है। एक साइड से ये प्लेन पकड़ा होता है और फिर हम लोग इसके दूसरी साइड से जो है ऑयल से इसकी गार, ये क्या ग्रीजिंग कर लेते हैं। ग्रीजिंग करने के बाद जब ये एक साइड से पक जाता है तो हम इसे पलट देते हैं और दूसरी साइड से भी पका लेते हैं। यहाँ पर जब आपका प्लेन पक जाता है तो हम उसमें अपनी जो स्टफिंग हमने रेडी की थी पनीर की, कैप्सिकम वेजीज की, उन्हें हम इसमें डाल देते हैं और इसे लपेट देते हैं। और यहाँ हम लोगों का स्प्रिंग रोल रेडी हो चुका है। होप आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। Thank you for watching.